इस प्राइस को देखते हुए मझे याओमी 13 और 13 प्रो के स्पेसिफिकेशन इतने अच्छे नहीं लेगे मैं इसा क्यों बोल रहा हूं मैं आपको बताऊंगा आगे डेफिनिटली जब मैं वन बाइवन इसके सारे स्पेसिफिकेशन आपको एक्स्पेसिकेशन करने की लेकिन यहां पर अगर आप चल्में पहली बार आयो तो प्रीज आनको सब्सक्राइब करो और बेन नोटिफिकेशन को आल पर रख लो यहां पर सबसे पहले दोस्तों अगर मैं डिजाइन के हिसाब से आपको थोड़ा सा बता दू तो याओमी 13 का जो डिजाइन है वो ट्र यहां पर गाइस पूरा पूरा डिटो मतलब मुझा आइफोन ही लगा है आपको एक वारी चीज बताते हैं वह भी बहुत जादा आइफोन से इंस्पायर पैनल दो तो आइकन के प्लेस्मेंट वह भी बिल्कुल वैसी है जैसे आइफोन में देखने की मिलते हो और यहां प आइफोन के जैसा ही अगर आप सिर्व इसका कैमरा मॉडल चोड़ देंगे हो क्योंकि कैमरा मॉडल जो है दोस्तों यह एक्स्टेंड नहीं है रेर से अलग से अलग से जोना तो इसमें यही चेंज हमें देखने की मिलता है कि इसमें कर्ब्ड डिजान में देखने की मिलता है 120Hz का refresh rate मिलता है और साथी में 1900 nits की peak brightness मिलती है जो के काफी अच्छी बात है काफी अच्छा लगा है दोस्तों अगर आप याउमी 13 pro के display को देखोगे तो आपको दो दोनों ही displays में एक बेकार बात ना गिए कि दोनों ही फोन में company LTPO 2 डिस्प्ले नहीं देती है विच मींस के इसमें adaptive refresh rate नहीं मिलेगा अगर ऐसा होता तो अच्छी बात हो जाती थी क्योंकि हाई refresh rate है और वो खुछ से जोनों दोस्तों अडप कर लेता apps के usage को देखते हो यह price range में launch हो रहा है उसमें LTPO डिस्प्ले देना तो बनता यार लाजमी बात है अब दोस्तों बात करता हूं finally में camera specifications को लेकिये तो याउमी 13 में हमें triple setup देखने मिल जाता है जिसमें 50 megapixel का primary lens है 10 megapixel के टेलेफोटो लेंस है 12 megapixel के इसमें ultra wide lens है और साथ ही में आप अगर बात कर में ने दिया है और दोन ही phones में 32 megapixel का selfie camera देख निकल मिल जाता है अब यहां पर guys देखें मैं एक जोना अपनी mistakes हो दाना चाहता हूं में last video में कहा था कि इसमें 75 mm का focal length मिलता है लेकिन guys यह 75 mm का focal length है यह telephoto lens में मिलता है main में नहीं मिलता है क्योंकि मैंने compare किया था इसको samsung Galaxy S22 Ultra से iPhone 14 Pro से तो उसमें obviously 23 or 24 mm का focal length मिलता है लेकिन guys वह उसका main camera था actually अगर उने भी देखेंगे तो हम telephoto lens जो है 77 mm का मिलता है which is way much better than Xiaomi 13 and 13 Pro तो Xiaomi 13 Pro में 75 mm का focal length मिलता है यह telephoto lens में मिलता है अगर आपने वो वीडियो देखा और आपको लगेगे नहीं यह गलत information है तो इहां पर obviously मैं इसको correct कर दिया है तो please no hate साथ में guys मुझे एक चीज इसमें बिल्कुल भी पसंद नहीं है और वो यह है कि दोनों ही phones में front camera से आप 60 fps पर recording नहीं कर सकते हो 4K पर recording नहीं कर सकते हो मतलब आप एक के resolution भी रिकॉर्ड कर पाओगे 1080p वो भी 30 fps अगर 30 fps भी देना है तो at least 4K रिकॉर्डिंग देने त्यार आज के time पे इतने price के phones में obviously front camera से आप 4K रिकॉर्डिंग भी कर पा रहे हो आइफोन से compare नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आइफोन में front camera में काफी अच्छी options में देखने मिल जाते हैं लेकिन अगर आप दूसरे Chinese phones में भी देखोगे तो वो लोग भी दोस्तों front camera में सेलफी camera में 4K का support देते हैं और 4K का support अगर नहीं भी तो at least 60fps का support देते हैं तो यह बहुत ही बड़ी जोना दोस्तों major downgrade वाली बात हो जाती है 8GB 12GB दोनों ही RAM विरेंड में फोन आते हैं साथ ही में अगर इंटना storage की बात करेंगे तो 128GB 256GB और 512GB तक आपको यह फोन मिल जाते हैं तो यहां पर hardware के सबसे तो obviously phone अच्छा है और मेरे सबसे यही है कि यह जो फोन है मतब 13 और 13 Pro दोनों ही जोना दोस्तों वो completely एक hardware oriented phone है मेरे इसाब से company जो price ले सकती है इस phone का उसके इसाब से जो स्पेसिफिकेशन मिलते है वह वर्थ नहीं है अभी oneplus 11 pro को देखेंगे वह आने वाला है उसका जोना 200 क्या चीज़ रहती है और 100% जोना इसको जबदर टक कर देने माला क्योंकि उसमें at least एक better specifications हमे में देखने मिल जाते हैं अब बात करूंगा battery और software के बारे में थाटीन में 4500 mAh की battery मिलती है जिसको 67 watt की fast charging से चार्ज कर पाऊगे लेकिन वहीं पर अगर अगर थाडिंग pro को तो होगे उसमें 4820 mAh की battery मिलती है मतलब क्या है या यह 5000 mAh की battery अगर आप देता है फोन इतना और इसमें android 13 मिलता है out of the box finally guys यह तो हो गई सारी चीज़े सारे specifications जो इसके confirmed हुए क्योंकि launch हो गया है चायना में आप से बात करूंगा price और launch के बारे में यहां पर December 14 को इसका launch हो चुका है चायना में और sale के लिए अविलेबल हो जाएगा जल्दी लेकिन अगर ग्लोबल ल अगर देखने के लिए मिल सकता है अब price अगर देखेंगे तो वहां पर तो आ चुका है वहां के सबसे price तो थोड़ा कम होता है लेकिन इंडिया में obviously price थोड़ा भर के आएगा क्योंकि अगर आप directly जानों दोस्तों currencies को convert करो तो 40 या 47,000 में आ रहा है लेकिन ऐसा नहीं है इ यही थी पूरी information याउमी 13 और 13 प्रो से related I hope आपको समझ में आए तो कि मैं क्यों बोल रहा हूं कि price के हिसाब से मुझे phone बिलकुल भी बेकार लगा है और oneplus 11 pro का में वेट कर रहे हैं देखते भी oneplus 11 pro जो price रहे हैं उसके सबसे क्या specifications मिलते है वैसे आपका कहना मुझे जरू आपने आगले वीडियो में जय हैं